अब मैं आरुसी जी से निवेधन करूंगा कि वो आप लोगों को इसरो के बर्दमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बता हैं अभी आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लूनार मिशन्स का विबरन अब चलते हैं टूर्स चंद्रयान 3 झालते हैं नमस्कार इसरों के इस महा अभियान से जुड़ने के लिए आप साधर आमंत्रित हैं मैं पद्मदेव मिस्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी सेट के साथ आप सभी को और देश विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं 23 अगस 2023 आज की साम इसरों के वैज्ञानिकों और सभी अंतरिक्ष वैज्ञानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रमा के सता पर उतरने के अयतिहासिक पलों को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं जी हाँ इसरों के गौरों पूर इतिहास में एक और अध्याय जुड़ने जा रहा है और आज हम सब लोग इसके साक्षी वनेंगे आप ए सारे विज्वल्स अपने स्क्रीन पर इसरों के मिसन आउपरेशन कॉंपलेक्स यानि मॉक से देख रहे हैं जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग एंड कमान नेट्वर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है इस विज्वल्स आपको पावर डिसेंट के काउंट डाउन और उस पत को प्रदर्सित कर रहा है जिस पे चलकर लैंडर आज चंद्रमा के साउथ पोल पे सेफ और सॉफ्ट लैंडिंग करेगा आपको ध्यान दिला दूँ इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग 22 मिनट दूर है जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आप फिसिल वेबसाइट फेस्बुक ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं Honorable Dignitaries, Delegates, Scientist, Media Personnel and dear viewers, a very good evening to all of you. We at ISRO welcome you to the live coverage of India's prestigious Chandraientri Mission's landing event on the lunar surface. ses are the visually from mission operation complex at ISROS Telemetry Tracking and Command Network, ISTRAC, situated in Namba Bengaluru, Karnataka. I, Arushi Seth, and my colleague, Dr. Padamdeo Mishra, are your hosts for the evening and shall accompany you on the journey of the landing event from powered descent start to touchdown. Today, we shall be witnessing the final phase तो प्रिटकल और मोस्ट टिचिल को अजोगी की चालॉगांच इस्टिशान को फेर बान्ट से यह अद्Star कि अच्छे स्टॉप इस उप्र आफ लॉगाटी को अवर से लन खाने विटीर के लिजगे हैं as we all await with bated breath to witness the landing on Moon's south polar region. अक्तूबर दो हजार आट में प्याश्ट ओक्तूबर दो हजयर आख में प्यासलद समय विखोजिए प्यासाथ्टू. धन्यवाद आरुसी अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोक मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के वीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम ठके ना हम हारे हमने पिछली कम्यों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माडियूल निश्चित तोर पे चंद्रमा के सिता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा सभी दर्शकों के जानकारी के लिए अब हम इसरो के अब तक के सभी लूनर मिसंस को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इसरो का पहला मून मिसं चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLV राकेट के द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन ने चंद्रमा के सता पर पानी की खोज करके पहले ही तियास रच चुका है यही कारण है कि आज कल विस्व के तमाम अंतरिक्ष बैग्यानिक और स्पेस एजन्सिया चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकतवर राकेट LVM-3 द्वारा सफलता प्रोवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग चार साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LVM-3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्षन और मिशन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा के लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्तपूर्ड पेलोड OHRC यानि की आर्विटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वहतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं आरुसी जी से निवेधन करूँगा कि वह आप लोगों को इसरो के बरतमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बताएं अभी आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लुनार मिशन का विवरन अब चलते हैं तोर्स चंद्रयान 3, the follow-up mission of Chandrayaan 2 which has been designed to accomplish our mission goals The primary objective of Chandrayaan 3 mission is the demonstration of safe and soft landing on the lunar surface This demonstration is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface Carried on the shoulders of India's heaviest rocket LVM-3 on the 14th of July Chandrayaan 3 was placed in the precise elliptic parking orbit of size 170 by 36,500 km ISRO, in its mission plan of following the incremental trajectory approach carried a total of 5 earth-bound manoeuvres The 5th apogee raising manoeuvre, which took place on the 25th of July placed the spacecraft in an orbit of 250 by 1,27,000 km At the early hours of 1st August, the Translunar injection was carried out after which the composite module began the final leg of its long journey of nearly 3,84,000 km for its rendezvous with the Moon The TLI was a key step in the mission, enabling the spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the Moon An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the Translunar injection Yes, the Translunar injection is a very important part of any interplanetary mission The Post-Arch and the Translunar injection was acquired by the Aviation Module in the 6th of July The system was carried out with the Lyn, the Translunar injection namely the Translunar injection के अन्य था उपग्रह चंद्रमा के प्रभाव छेत्र से बाहर निकल जाएगा एलो आई के सफलता पुर्वक परिचालन के बाद चंद्रयान 3 की कक्षा को चार बार और परिवर्तित किया गया इस दोरान चंद्रमा के अधिक्तम उचाई को घटा कर 160 किलो मीटर कर दिया गया इस पूरी प्रक्रिया में प्रपल्सन माडियूल का लगभग 755 किलो ग्राम इधन का उप्योग हुआ और चंद्रयान 3 के बेगमान को लगभग 850 मीटर प्रति सकेंड कम कर दिया गया लगभग 150 किलो मीटर के सर्कुलर आर्बिट में स्थाफित करने के बाद 17 अगस 2023 को प्रपल्सन माडियूल से अलग कर दिया गया पुनह लैंडर मॉडल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा एक सो पचास किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट से घटा कर पचीस गुड़े एक सो तीस किलो मिटर के एलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो थ्रटेवल थ्रस्टर्स पावर डिसेंट के समय किसी भी चुनुपती का सामना कर सके लैंडर मॉडूल इस आर्बिट में चार दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा ताकि इसके सभी सब सिस्टम को से पहले कारयात्मक रूफ से वेरिफाई और वैलिडेट किया जा सके इस दोरान चंद्रयान दो और लैंडर माडूल की आपस में बातचीत भी हो चुकी है और संचेप में अब तक की यात्रा की बात करें तो लैंडर माडूल अब तक 21 बार प्रतिवी के और लगभग 120 बा चंद्रमा का चक्कर लगा चुका है और इस पूरी यात्रा में लगभग 55 लाग किलो मेटर की यात्रा भी पूरी कर चुका है अब तक के इस पूरे अभियान में यह वी सुनिश्चित किया गया की सारे आर्विट मैनिस इस प्रकार किये जाएं कि लैंडिंग साइट पार के सुरुवाद से ही लैंडर के आर्विटल प्लेन में बना रहे है। कित फुर्द कॉम्लिकेट इंडीड, we have arrived at the crucial juncture wherein the orbit plane contains the desired landing site at the start of powered descent. We are also happy to announce that live images from the Chandrayaan-3 Lander Imager Camera is being received continuously. The demonstration of soft landing on the Moon's surface is no ordinary feat, due to the innumerable challenges and complexities involved. The lander velocity has to be killed from nearly 6048 km per hour without any aid from the thin and tenuous Moon's atmosphere. The lunar dust at the time of landing and the craters and boulders scattered over the Moon's surface make it further complicated to achieve this. The new and improved Chandrayaan-3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter. With several software improvements provisioned for full level redundancies, a plethora of special tests, namely the integrated hot test, integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module. The success of these tests has provided great confidence in the performance of all the onboard sensors, propulsion system and associated guidance, control and navigation algorithms. The key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance. The largely unexplored south pole of the Moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers. Apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan-1 and Chandrayaan-2, the Chandrayaan-3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world. Let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan-3 mission. Chandrayaan-3 mission plan लगभग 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 Chandrayaan-2 के तरह ही बनाया गया है. यहां यह वी सुनिश्चित किया गया है कि Chandrayaan-3 को रॉकेट से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकट्तम कक्षा में स्थापित होने तक सारी गत्विदियां Chandrayaan-2 के तरह ही हो. और अब हम यह कह सकते हैं कि यह प्लान पूरी तरह से सत्प्रतिसत सफल रहा. हलाकि Landr module के sensors और propulsion system को इस तरह से मजबूत किया गया है कि Landr Power Descent के समय किसी भी आपदा से बाहर आ करके Mission के मुख्य विद्देश्य को पूरा कर सके. इस क्रम में Landr के मुख्य sensors कारा, LASA, LHBC, LDV और LHDAC का कारयात्मक परिक्षड भी किया जा चुका है. LDV जो कि पूर्टह स्वदेशी तक्नीकी से बनाया गया एक नया sensor है इसका मुख्य कार Landr के velocity को तीनों पक्षों में compute करना है. Power Descent के दौरान Landr के सटीक position और velocity का ज्यान होना बहुत ही आवस्यक है. LERAP यानि Laser Inertial Referencing and Accelerometer Package इस कारे को Power Descent के दौरान बखुवी निभाएगा. Trajectory Generation जो कि चंद्रयान 3 mission के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर आर्बिट मैनिवर के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि Landr की Mission Objective को ना बदले. इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूं कि Orbit Determination जो कि उपग्रह के position और velocity को बहुत ही accurately बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल competition और estimation होता है. यहां यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि चंद्रयान 2 का OHRC payload अब तक काफी उचे अस्तर का dam प्रदान किया है जिसके फल सुरूप landing site के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे 2.4 km कर दिया गया है, जो कि Power Descent के दवरान soft landing कराने में काफी सहाइक सिद्ध होगा Apart from the sensors, Chandrayaan 3 is equipped with a suite of sophisticated payload instruments. While Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 Orbiter have provided abundant remote sensing data of Moon, equally important are the on-site localized measurements that provide ground truths. Lander and rover have payloads which are completely new and will perform in-situ analysis of lunar surface. The two spectroscopes on rover, APXS and LIBS, will actively measure the surface elemental abundances at the landing location and surrounding area. The lander carries a seismometer Ilsa that can sense impact events and lunar quakes. The thermal probe chest will measure the temperature profile and thermal conductivity of Moon's regolith. The Rambha payload will carry out lunar ionosphere studies while the laser retro reflector array shall be a passive location indicator for future spacecraft equipped with laser altimeter. The propulsion module has not been left behind and an experimental shape payload has been added to it as a value addition. It will help in understanding the nature and characteristics of water rich planets and will also aid in the future study of potentially habitable exoplanets. We are minutes away from the start of power descent. The entire power descent shall be carried out by the onboard autonomous landing sequencer or ALS which is a series of instructions preloaded to the lander module. These instructions include the commands to be executed, data to be collected and analyzed, and decisions to be made and executed autonomously throughout the power descent. Yes, we are very close to the power descent. Yes, we are very close to the power descent. We are going to tell you that the power descent is about four steps. First, the rough breaking phase is the rough breaking phase which is the lander of the range of 30 km from the range of 30 km and 7.4 km will be completed. In this process, it will take about 11.5 minutes and it will take about 1,680 m per second and 358 m per second will be completed. We have continuous flow of lander telemetry data from ISRO's deep space network IDSN 32 located in Belalu, Bengaluru. The data is being acquired real-time by station and is flown to the mission operation complex through our communication links. In addition to it, we also have support from ESA and JPL DSN stations. There will be no ground intervention once the ALS takes charge. The preparation for today's event had started 48 hours before wherein various preselections and uplinking of parameters for the autonomous landing sequence were carried out. The hold descent is divided into four phases. The rough breaking phase, the attitude hold phase, and the local navigation phase or the terminal descent phase. Jee haan. Attitude hold phase, which is the second power descent which is the second power descent which is the second power descent It is a very important phase. In this phase of 10 seconds of small duration, lander's two important sensors KARA and LASA lander's height will be up to 6.8 km during the rough breaking phase. During the rough breaking phase, the lander's velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 km to 7.4 km at the end of rough breaking. currently we can see the scientists are analyzing the lander data. Yes, we can see that in the mission operation complex room, all the data that we are seeing are deep space network ideation 32 to 32 provide and if we are talking about the third power descent which will be fine breaking phase which will be just 800 meters vertically automatically this will be about 3 minutes and the lander's velocity will be about 3 minutes The scientists here at ISTRAC are glued to their systems analyzing all sorts of complex data We are very close to the power descent to the start of the power descent phase Yes, if we talk about the power descent which is called the local navigation phase or the terminal descent phase this time will be closed two engines will be closed and the lander with its height and velocity will be inertial navigation will be in this this time the lander 150 meters will be after full 131 seconds and after the lander will be hovering will be the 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 mission operation complex and all the elements are . the अ, the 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 सुरू होने में लगभग लगभग तीस सेकंड ही बचा है और हमको ये सारे डेटा मिशन आपरेशन कांपलेक्स रूम में आईएएशन थर्टी टू के द्वारा जो की लागातार लैंडर के कनेक्शन में बना हुआ है प्रदान कर रहा है दियर व्यूवर्स थे पिविटल पावर डिसेंट थास बिगन और लैंडर मॉड्यू इस प्रपेलिंग तोवर्स थे मून सुर्फेस अलॉंग थे इंटेंड ट्राजेक्ट्री जी हां अब हम अब देख सकते हैं रहाँ प्रेसिट प्रेकिटी सुर्वाँ हो चुकी है During this rough breaking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers, at the end of rough breaking. all this in the duration of 690 seconds or 11.5 minutes. Currently, the laser inertial reference and accelerometer package Liraap is aiding in the navigation. The lander module has traveled a distance of approximately 228 kilometers. The complete downrange that will be traveled during this phase shall be nearly 713.5 kilometers. जी हाँ, खुल 745 km के इस रफ ब्रेकिंग फेज में आप देख सकते हैं कि हम लोग लगभग लगभग अपनी यात्रा 20% कम्प्लीट कर चुके हैं. पावर डिसेंट की यह सुरुवात हम कह सकते हैं कि बहुत ही सटीक और सधी हुई है, जिसमें लैंडर अपने बेगमान को अनुमानी तरीक से घटा रहा है. अंथा है। उकर भुटके और The Altitude of the lander Module will reduce from 7.4 km to 6.8 km, during the next phase which is going to be the attitude hold phase. We can currently see that the altitude of the lander module is nearly 31 km. We can now say that the rough breaking phase is a very good way. You can see that the projected ground trace is growing on its lander module. The mission operations team is analyzing the data. We can all see the seriousness and the concentration with which each and every parameter of the lander module is being analyzed. The performance so far seems to be nominal. Yes, RUC. Since the ALS has been activated, there is no commanding from ground. At this point, all the data from ISRO's deep space network is coming from real time. In this mission, 2nd and 3rd order guidance polynomial, which will always listen to inertial thrust and angle. During the entire descent, there is no ground intervention as the ALS has taken charge. The preparation for today's event had started nearly 48 hours before, wherein various preselections and uplinking of parameters were done. We can see that the vertical velocity of the lander module has been brought down. It is continuously coming down. and the ALS had already been initiated, one hour before the scheduled time of the power descent start. Following this, the throttle-able engine electronics module, the TEC-M, was switched on and lander was oriented to the favorable attitude. Yes, you can see on your screen that the lander module, which had a velocity of 1680 meters per second, was increased by 1150 meters per second, which can be a very majestic surface for this rough breaking phase. Here, I will tell you that you can see on your screen that the lander module's altitude is very, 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 very low. This is expected. Now, we will talk about current altitude, which is about 28.6 km. in the distance. You can see this on the screen. The Chandraientri lander imager display. The lander imager is continuously giving, is continuously taking photographs of the moon's surface, and that is also being streamed here. Currently, the horizontal velocity has been brought down, and the distance traveled is 574 km. The current altitude is 27 km, as can be seen on the screen. The next phase after the rough breaking phase is the attitude hold phase, which will be for a duration of nearly 10 seconds. The lander will be oriented, such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon's surface. At the end of this attitude hold phase, height measurement update to navigation system will be given, from the laser and car band altimeters. Currently, we are in the middle of the rough breaking phase. Yeah, if we are looking at attention, we are looking at attention then, within the outer space, the lander, the horizontal velocity with its horizontal velocity, the altitude is half higher than 24 km. की उचाई प्राप्त कर चुका है अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडिंग पूरी तरह से नामिनल है यहां पर हम देख सकते हैं कि होरिजेंटल विलोस्टी लागातार कम होती हुई दिख रही है दिख तुल कर दिख ट्राइब का है कुर तुल बैंडिंटर हैं विल्ट विल्ट आतω कि अग माथ तुछ तुफड़ी विल्ट तू कि ऑन्ट अविलोस्ट वाइ। पूल ओवन्टि ज जी हां अभी आप देख सकते हैं कि लैंडर की होरीजेंटल विलोसिटी लगवग लगवग साथ सो बीस मीटर पर तिसेकेंट हो गई है लगवग लगवग हम एक सकते हैं कि 900 मीटर पर सेकेंड विलोसिटी को कम किया जा चुका है at the same time we can see the altitude of the lander is just 17 17.8 km from the moon surface which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase is phase ke baat hum jayenge towards the attitude hold phase where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters we can see the visualization of the lander module moving towards the moon's surface the current altitude is nearly 15.2 kilometers and the distance travel is 754 kilometers we can also see the image that the lander imager camera has been providing जी हां इस rough breaking phase के दौरान 800 newton के चारो throttle engine अपने कार्य को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं और lander के horizontal velocity को लागातार कम कर रहे हैं अब तक lander लगवग लगवग अपने 75 से 80% की यात्रा को पूरा कर चुका है after the rough breaking and the attitude hold phase we shall be having the fine breaking phase which will continue for nearly three minutes the whole phase is being driven by the autonomous landing sequencer and there is no intervention from ground जी हां अरुशी अभी आप अपने screen पे देख सकती है कि जो current altitude है चंद्रमा के सतह से लगवग लगवग 10 km के आसपास है कि जी हां हम अपने जी हां हमारे प्रधान मंत्री जी स्री नरिंद्रमोजी जी हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफरीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गए हैं कि मत्सक्या थेख जी हां प्रध भॉड़िज दिर विने स्री नरेंद्रमोजी जी हो है क्सथ आफ यहानस बर्ग तो एंकरेज अस जी हाँ आपे देख सकते हैं attitude hold face भी बहुत ही आसानी से lander face ने पार कर लिया है और अब fine breaking की सुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि lander की उचाई लगभग 5.6 km है जो कि इस फेज के उपरांत लगभग 800 metr हो जायेगे We can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine breaking phase which is going to continue for 3 minutes and the altitude is going to be reduced to nearly 800 800-800 meters at the end of this phase. जी हाँ, जैसे कि आरुसी जी ने बताया कि लगभग तीन मिनट के उपरान, Lander की हाइट लगभग 800 meter vertically होगी और यहाँ पे Lander की horizontal velocity, vertical velocity, even downrange भी लगभग लगभग सुनने होगा. We can see the visual of the Lander module and we can see that the downrange travelled is nearly 831 km. जी हाँ, आप अपनी screen पे देख सकते हैं कि Lander की उचाई अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 km से कम होगी है. We are very close to the moon's surface, nearly 2.6 km as we can see. जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं कि Lander की उचाई, लगभग लगभग लगभग, एक किलो मेटर के आसपास है. We are nearing the final phase of the power descent, which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase. जी हाँ, अब हम fine breaking waste के एक दम करीब आ चुके हाँ, आप तालियों के गड़गड़हट से सिंख सकते हैं कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पूरवक हासिल कर लिया है, और अभी हम vertical descent phase में आ चुके हैं, जिसकी शुरुवात भी बहुत ही अच्छे धंग से हो चुकी हैं. आप अपास, इंडेक वट निया हैं तिल आप पॉपॉवास हैं य कि अी नी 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 ट्री को प्स एंग प्रोट इंग जा सकते हैं कि आप एंग य कि नी को अपुकी हैं बहुत हैं तूरुवाइ का फुका बहुत टमेश्ट पहुत कर आफ। घुवत फंट आपर दिसक देख सकते हैं कि लैंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट ऊपर है और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है इस सफेज के दोरान लगभग 150 मीटर के उचाई पर पहुचने के बाद लैंडर लगभग 20-22 से के लिए होवरिग करेगा we are about the landing site the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun its descent towards the landing site जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पतनिर धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सतव से जो कि सब्सक्राइब आप इस तालियों के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं जो कि सकेंड हायृरिक फेस के कम्पलीट होने के बाद इन सारे वैज्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर अगर थिर से ध्यान से देखें तो आल्टीटीव पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं अभी है अभी है अभी है अभी है अभी है देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग 75 मीटर के आसपास बची हुई है कुरुँ अभी वही है अभी है अभी है अभी है हम अभी है ड़ी कुना को लंग था जा रहा है अभी है पचास मीटर से भी कम आ चुके हैं। कि हम पाव लाइंडर माडूल पीपल आर अप्लोडिंग लाइंडर माडूल पूरी तरह से सेफली और साफली चंद्रमा के सतह पे लाइंड हो चुका है। यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है। हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के। बहुत ही ऑंदा आप अपने अपने अब इस्रोग कम्यूनिट थाप्र प्रविश्ट्याजव तर्शों प्रविश्ट्वाश्ट्व प्रदान मादर जी नमश्कार। मेरे प्यारे परिवार जनुॉ जब हम अपनी आँखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्य हो जाता है ऐसी ऐतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है ये पल आव विश्मनिय है ये च्छा अभुपुर्व है ये च्छा विक्सीद भारत के संखनात का है ये च्छा नए भारत के जैगोश का है ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है ये च्छा जीत के चंदरपत पर चलने का है ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है ये च्छा भारत में नई उर्जा नया विश्वास नई चेतना का है ये च्छा भारत के उदैमान भाग्य के अहवान का है अम्रत काल की प्रथम प्रभा में सभलता की ये अम्रत भर्सा हुई है हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा इंडिया इस नाव अन दे मून आज हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उडान के साक्षी बने है साथियों मैं समय ब्रिक्ष समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफ्रीका में हूँ लेकिन हर देश वाजी की तरह मेरा मन चंद्रयान महा भियान पर भी लगा हुआ था नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जस्न में डूब गया है हर गर में उत्सम शुरू हो गया है रदे से मैं भी अपने देश वाज्चियों के साथ अपने परिवारजनों के साथ इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ मैं टीम चंद्रयान को इसरो को और देश के सभी वैज्यानिकों को जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनों ने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्चन किया है उत्सा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भरे इस अध्वुत पल के लिए मैं 140 करोर देश वाचियों को भी कोटी-कोटी बधाईया देता हूँ मेरे परिवार जनों, हमारे वैज्यानिकों के परिश्रम और प्रतिभासे भारत चंद्रमा के उस दक्षिणी द्रू पर पहुँचा है जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका अब आज के बाद से चांड से जुड़े मित्थक बदल जाएंगे कथानग भी बदल जाएंगे और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी भारत में तो हम, हम सभी लोग धर्ती को मा कहते हैं और चांड को मामा बुञाते हैं कभी कहा जाता था चंडा मामा बहुत दूर के हैं अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे चंडा मामा बास एक तूर के हैं और अबूए करेंगे दूर चांड करेंगे अरथ करेंगे आविड़नी बड्स ही प्रव करन करेंगे आप लूपनील छूपनी कावड दिए प्रशन है प्र इन प्रव मून आगिए प्रव एक तूर मन प्रव एक बच्च जभते हैं आड यह इन वारो प्रोला इतना यह अच्धार्थ पेस्थ यदिरीजिए अप्रीजेट कर दीज बात ओर प्रीजिए अबनावम दीजिए है, प्रोच भाव एप्रीजए बात भीनाव अप्रॉच गत प्रहिके लुप हुआिंग अगुट्राव āप्रर आप्रोब स्यूम् प्रच्शिक अपरोच जो प्रचाज, हम एक बालो मून स्वाद प्राग्श अपरोच जो वांने के लिएक पुलिषानी्ती कि अपरच्छिक अपरोच। therefore this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future I am confident that all countries in the world including those from the global south are capable of achieving such feats we can all aspire for the moon and beyond मेरे परिवार जनों चंद्रयान महाभियान के यूपलब्दी भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ परखेंगे और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांख्शी लक्षत्ताई किये जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इस रो आदित्य एलवन मीशन लॉंच करने जा रहा है इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है गगन यान के जरिये बेश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काइड नौर्द लिमेट साथियों साइन्स और टेकनलोजी देश के उजबल भविश्य का आधार है इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा ये दिन हम सभी को एक उजबल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा ये दिन हमें अपने संकल्कों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा ये दिन इस बात का प्रतीख है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है एक बार फिर देश के समीव वैज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के इमिशन के लिए धेरो शुब कामनाए बहुत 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 धन्राइब बहुत बढ़ाण कि अधर दिया प्रदान अमधर जीव और अधर जीव और अधर जीव और कि अधर जीव और अधर जीव और जीव और मजध है झाख्ज कि नुक्री कैं़िव च्रथान थार आई खा-क honesty कि फिर बिर्ते ज título ज्किन दिया ऑट जे गूति तुथ और जो तुडिझ जग zwyड विशाल । कर औक दक चीक आपना के दितर क अफेकर जहारी एवपना कन अन्क व काहर कस्टक अधन स कु Christmas उड्सक sun az करोफ तो आप सरी, तोफ फ्टन डंड अवंग इंट इनु capability गीर केर जे अप्योट quello में इंट आप मिच्षचिन मिजने स says सबड़ेवा गींट कहिभे ए्मुगाइ जैक य हमें अजय क्या है, ऐ करने लुड़ेब की रिजन स chodzi अITY often i take this opportunity to thank navigation guidance and control team demolition team Si tens of steam and all the maintained subsystems team work not success to this mission I also take the opportunity to thank the critical operations review committee for thoroughly reviewing the mission operations right from launch till this त्रे कर्छेकोर होस्थूट से थो और डोरियों क्योंकिन थीक क्योंकिया है वियल झालिस्ट एम्हाराक जरोब जकी एमेंगे प्लिख तुर एन खालै साथ की तुरेगए सिर्माइब प्रिषू ए connection घभ व्यं rolling एकियांग एमेंबर की तुक्षर में मेंब करें आड थमार्यम था रेक्षीपू है अप। आनौिक टूकित है करिए पर ने सब्सक्रियने एक जाँ हुआ जाले आश्ट है जातरु थो जाए प्याहिए टेयर टो जो तेक्ट वी खटुरो विखने कर फिस फिर यून उट्टेम और ट्यूट ट्रीटरी ग्रिप्टेट यजिव ज फॉर एड़् फिर ज स्पेस्ट्री मेज टेयर ग्रोन व जूफरीज़ए चुन्रयांत्री आंट टी दिछ एते हो इंट इंटिपी इंट इंट १ु ग इंट सथान् इंट का आरीब को ़ूमनियुकर बारी पर्षect्व Communistच बीक इंट व्यूर्च कर दो दोन व्यूमार इस्रो आफ आंढकों से लिए इस ह्यूर्ट आफैस को तुम एंप लिए डिए। इस पूसिंशूब तो मैंट इस न खिक कि अजूव। from all the areas of the departments, thank you, thank you. Chandrayaan, three is a result of the work done by thousands of scientists, engineers, our staff and industries and support team across Israel and other places, other institutions. And Shankaran has been the lead of the center which integrated all of these efforts in the last so many years, so I request him to speak on behalf of all of you. Thank you very much for the affection that has been displayed today now. So, today we have achieved what we set out to achieve in 2019. It was delayed by about four years, but we have done it. When Chandrayaan-3 was launched, after the separation of the spacecraft from launch vehicle, I said, I will speak the rest of the things after the soft landing. So, here I will take a couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team. When I say project team, it is not just only the project director and associate project director. Of course, they are the face of the project. They have been living, sleeping, eating, breathing Chandrayaan for the last four years. They have been supported by such a large number of people, particularly in the navigation, guidance and control area, propulsion system. This area, the amount of effort that has been put by people, the number of simulations that have been done, the number of reviews they have gone through, the amount of criticism they have faced and overcome that. As a person who has been watching this for the last four years along with them, my heart feels, my heart goes out for them. The amount of effort is tremendous. That is what ISRO is all about. That is what our organization has taught us to do. Now, today, this success has put us even more higher responsibility, as the Honorable Prime Minister was telling, because we have set the bar now so high. Nothing less spectacular than this is going to be inspiring for any of us in the future. So, as the Honorable Prime Minister mentioned, we will be now looking at putting the man in space, putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars. Work on all these activities are going on for a few years. And this success today will inspire us and will spur us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again. Thank you very much for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission, encouraged us, intentionally or unintentionally helped us. In all, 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 for every one of, every one of you, a big thank you because even, even a casual remark, an unintended point can, can help a person who is striving to reach a goal. It, the person who is making that remark may not have meant it that way, but sometimes it can ignite a, that's why I said that even unintended help is, is very, very, very welcome and we are very, very thankful for that. Thank you, thank you, thank you, team Isro for supporting all of us, the amount of affection I, we received when this mission came into this final stage, the number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful. The amount, the, in fact, I was not that much confident because we have seen couple of times issues because I, I know very well as a, as a person who has been doing in this, in this domain for 30 years, six years, I know there are thousands of things, any of that could, can anytime go wrong and derail, but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so, so, so happy to see this effort and they want us to succeed. It is not that we are, they know that we are going to succeed, the people want us to succeed. So, thank you very much for everyone, for your love and affection. We will continue to do our best and make our flag fly, Isro's as well as India's flag fly high. Thank you very much. Honorable, Honorable Prime Minister called me and conveyed his greetings to each one of you, you and your family for the wonderful work you did in Isro. So, thanks are to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing. I think that's a great word of, you know, comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation. I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days, who wanted this success to happen in Isro. I thank all those people all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years. I want to specifically thank some senior people who have been standing with us, especially the name of Kiran Kumar sir, and Mr. Kamalakar, Shri Kotesha Rao. They have been helping so much. They were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes. And of course, this is not the work of us alone. This is a work of a generation of Israel leadership and Israel scientists. And this is a journey we started in Chandrayaan 1, continued in Chandrayaan 2, and Chandrayaan 2 craft is still working and doing a lot of communication work with us. And all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3. And this is an incremental progress and definitely a great huge one it is. And thank you so much for all the support and work that you have done. Thank you. Yeah. Yeah. Yeah! Yeah. Yeah. कि अख्यूड़ जबने राधे नाधें, इसमें आफ़ाईब प्रेशा हैं प्रूज्ड दोटके आप हुड़ा जबने, प्रूज्ड पर नख़ाईब प्रुड़कूद, ही राधें, जय दूख बीजिए तरिया हैं। अब जब जो जो कि अब जो झाल झाल झाल